Hello everyone, welcome back to Commerce Cabin. Accounts class 12th में जो Accounting Ratio चैप्टर का सिलेबस है ना, वो सिलेबस पिछले कई सालों से बहुत नॉर्मल और सेम टू सेम था, बट इस साल तीन नए रेशोज ऐड कर दिए गए हैं सीबीएसई द्वारा। और ये रेशोज हैं Debt to Capital Employed, Fixed Asset Turnover Ratio और Net Assets Turnover Ratio. तो चलिए एक एक करके इन तीनों रेशोज को शुरू करते हैं और खत्म भी। ओके, तो ये है वो तीन रेशियोज जो कि हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। और जो पहला रेशियो है जो हम पढ़ेंगे वो है Debt to Capital Employed Ratio. अब आपको एक बात ध्यान से समझनी होगी कि this chapter is not only about the formulas, कि देखो ये रेशियो है, इसका ये फॉर्मूला, बस बात खत्म। नहीं, हर एक रेशियो कुछ कहना चाहता है। तो आपको एक बात समझनी होगी, ये जो Debt to Capital Employed Ratio है, यह रेशियो ये बताता है कि कैपिटल Employed में, बिजनेस की कैपिटल Employed में बोरोवर का कितना कंट्रीब्यूशन है। अब आपको एक बात बहुत ध्यान से समझनी होगी कि कैपिटल Employed किसको बोलते हैं। कैपिटल Employed बोला जाता है धंधे में लगे हुए लॉन्ग टर्म पैसे को। बात समझना ध्यान से, धंधे में लगे हुए लॉन्ग टर्म पैसों को। अब धंधे में जो लॉन्ग टर्म वाला पैसा होता है वो कौन लगाता है? आपको एक बात ध्यान समझनी होगी, एक पैसा होता है जिसको बोलते हैं शेयर होल्डर फंड, जो कहलाता है मालिक का पैसा। क्या कहलाता है? मालिक का पैसा, शेयर होल्डर का पैसा। और एक होता है बोरोवर का पैसा। बोरोवर का पैसा भी दो तरीके का होता है, एक होता है लॉन्ग टर्म, एक होता है शॉर्ट टर्म, मतलब नॉन करंट लायबिलिटी और करंट लायबिलिटी। तो शॉर्ट टर्म वाले की तो बात ही नहीं हो रही है, बात काहे की हो रही है? धंधे में लगा हुआ लॉन्ग टर्म पैसा। तो अब वो मालिक भी लगाता है और कौन लगाता है? बोरोवर भी लगाता है। तो आपको एक बात ध्यान से समझनी होगी कि इन दोनों के जोड़े को कैपिटल Employed बोलते हैं, मतलब धंधे में लगे हुए लॉन्ग टर्म बेसिस पे पैसे को कैपिटल Employed कहा जाता है। ठीक है, तो शेयर होल्डर फंड और एनसीएल, इन दोनों को अगर जब कंबाइन कर देते हैं तो it will be capital employed. तो बात ध्यान समझना कि धंधे में जो टोटल पैसा लगा है लॉन्ग टर्म बेसिस में, इसमें से बोरोवर का कंट्रीब्यूशन कितना है, ये जानने के लिए Debt to Capital Employed का काम होता है। जस्ट फॉर एग्जाम्पल कि मैंने एक धंधा खोला जिसमें मैं बीइंग अ मालिक मैंने लगाया दस लाख रुपए, ठीक है, और मैंने लॉन्ग टर्म लोन लिया है एक पांच लाख रुपए का, ठीक। तो इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ ये है कि ये पैसे मैंने खुद लगाए हैं, ये मैंने लोन लिया लॉन्ग टर्म वाला। अब मुझे Debt to Capital Employed Ratio निकालना है, इसका अर्थ क्या होगा? इसका अर्थ ये होगा कि धंधे में जो भी पंद्रह लाख रुपए लगे टोटल, इस पंद्रह लाख रुपए में लोन कितना है, कितनी, क्या रेशो है लोन और टोटल पैसे का। अगर मैं बोलूं लोन कितना है, बोले लोन तो पांच लाख है, इसका अर्थ क्या होगा? इसका अर्थ ये इसका अर्थ ये होगा कि मेरे धंधे पे लॉन्ग टर्म बेसिस वाला जो पंद्रह लाख रुपया लगा है, उस पंद्रह लाख रुपए में से पांच लाख तो लोन का ही है। तो रेशो क्या बोलूंगा मैं? Zero point three ratio one. समझ पा रहे हो बात को? तो ये तो हो गई इसकी मीनिंग। अब आपको एक बात ध्यान समझनी कि इसका जो फॉर्मूला है वो ऑब्वियसली बात, जैसे कि हमने वहां देखा डेप्ट अपॉन कैपिटल Employed, मतलब टोटल लॉन्ग टर्म लगे हुए पैसे में से उधार का पैसा कितना है, बस ये है। तो आपको ना ये दोनों कैलकुलेट करने पड़ेंगे। डेप्ट मतलब एनसीएल, तो एनसीएल आपको गिवन हो तो अच्छी बात है, ना गिवन हो तो मैंने एक तरीका आपको बताया है कि आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। उसका फॉर्मूला होता है total asset minus current liability minus share holder fund. वहीं अगर हम बात करें कैपिटल एम्प्लॉयड, तो कैपिटल एम्प्लॉयड की मीनिंग आपको बताइए मैंने, शेयर होल्डर फंड और एनसीएल दोनों का कॉम्बिनेशन कहलाता है कैपिटल एम्प्लॉयड। तो ये हो गया हमारा पहला debt to capital employed ratio, जिसमें हम ये देखते हैं कि टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड में डेप्ट का कंट्रीब्यूशन मतलब बोरोअर का कंट्रीब्यूशन कितना है। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं फिक्स्ड एसेट टर्नओवर रेशियो की। तो ये थोड़ा ध्यान से समझना। देखो यार, फॉर एग्जांपल मेरी किराने की दुकान है, मेरी किराने की दुकान पे मैंने जब दुकान खोल रहा था तो बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट किया था। अब आपको एक बात ध्यान समझनी होगी, समझनी होगी कि जब मैं दुकान खोल रहा था ना तो मैंने बहुत सारा पैसा इन्वेंट्री में भी इन्वेस्ट किया होगा, मतलब मेरी करंट एसेट में भी इन्वेस्ट किया होगा, इन्वेंट्री खरीद होगी, स्टॉक खरीदा होगा, डिटर्स वगैरह को पैसे उधार देने के लिए पैसा लगाया होगा, साथ ही साथ कुछ एनसीए मतलब नॉन करंट एसेट पर भी इन्वेस्ट किया होगा, जैसे फॉर एग्जांपल फर्नीचर खरीदा होगा मैंने, मैंने बिल्डिंग खरीदी होगी, जमीन खरीदी होगी, ये सब क्या कहलाते हैं, मेरी एनसीए मतलब काइंड ऑफ फिक्स्ड एसेट कहलाती है। ठीक है, तो आपको एक बात समझनी है कि जब कोई भी धंधा खुलता है तो जमीन, बिल्डिंग, फर्नीचर, मशीन, इन सब पे बहुत भारी इन्वेस्टमेंट होता है और इन सारी चीजों पर हुए इन्वेस्टमेंट को, इन सारी चीजों को ही आप क्या कहते हो, फिक्स्ड एसेट। मतलब जमीन, building, machine, furniture, goodwill, patent, ये सारी की सारी चीजें फिक्स्ड एसेट के अंदर आती हैं, टेंजिबल भी और इंटेंजिबल भी। ठीक है, तो अब आपको एक बात ध्यान समझनी कि ये रेशियो क्या बताता है। This ratio shows that net sales मतलब RFO of a company is how many times of the fixed asset of a company. अर्थात यार कोई भी इंसान, जैसे मेरे जैसा व्यक्ति अगर पांच लाख रुपए का फिक्स्ड एसेट लगाया है धंधे में कि भाई चलो फर्नीचर वगैरह बनवा लेता हूँ, एक दुकान खोलूंगा, पांच लाख रुपए का मैंने फर्नीचर और बिल्डिंग बनवाया दुकान के लिए। अभी मैंने स्टॉक को काउंट क्यों नहीं किया, क्योंकि स्टॉक करंट एसेट है। मैं बात कर रहा हूं मेरे एक मेजर खर्चे की, फिक्स्ड एसेट की, कि भाई मैंने पांच लाख रुपए का फर्नीचर बनवाया था और जमीन क्या कहते हैं बिल्डिंग खरीदी थी, ठीक है, पांच लाख रुपए में, और दुकान खोली। अब बीइंग अ दुकानदार मैं क्या जानना चाहता हूं, मैं ये जानना चाहता हूं ना कि मैंने जो पांच लाख रुपए खर्च किए थे, ये पांच लाख रुपए से कुछ सेल हो भी रहा है कि नहीं हो रहा, दुकान चल रही है नहीं चल रही है। तो यहां पर अगर मेरी दुकान में साल भर का पंद्रह लाख रुपए का गल्ला हो रहा है, ठीक है, तो मैं क्या बोलूंगा, मैं ये बोलूंगा यार कि सही बात है, मेरा जो गल्ला है वो मेरे पांच लाख रुपए के इन्वेस्टमेंट से तीन गुना ज्यादा है। तो ये जो रेशियो होता है टाइम्स में निकलता है। यहां पर मैं क्या जानना चाहता हूं, मैं ये जानना चाहता हूं कि मैंने जो इन्वेस्टमेंट किया था फिक्स्ड एसेट पे at the starting point of time, तो धंधा खुल रहा था या फिर अभी फिक्स्ड एसेट कितने की है, वो फिक्स्ड एसेट के थ्रू मैं कितना सेल्स जनरेट कर रहा हूं, ये हर कोई जानना चाहता है और वही जान पाता है फिक्स्ड एसेट टर्नओवर रेशियो से। इसलिए इसका फॉर्मूला होता है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, इसका मतलब होता है नेट सेल्स कि आपने कितना गल्ला किया है अपॉन नेट फिक्स्ड एसेट। अब आपको एक बात ध्यान समझनी होगी, कभी-कभी आपको नेट फिक्स्ड एसेट ना दी हो तो आप एवरेज फिक्स्ड एसेट भी ले सकते हैं। नेट फिक्स्ड एसेट का मतलब होता है फिक्स्ड एसेट माइनस डेप्रिसिएशन, और एवरेज फिक्स्ड एसेट का मतलब होता है कि स्टार्टिंग पे आपकी एसेट कितनी थी फिक्स्ड एसेट और एंडिंग पे कितनी थी, उसका एक औसतन, ठीक है। क्योंकि एक्चुअली होता क्या है ना कि कभी-कभी फिक्स्ड एसेट चेंज होते रहती है डेप्रिसिएशन लगने के कारण, और भी नई चीज खरीद ली, फॉर एग्जांपल एक और फर्नीचर खरीद लिया, तो एक कोई भी बिजनेस फिक्स्ड एसेट अगर काउंट करे तो कौन क्या माने, तो इसलिए वो एक औसत मानता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल विराट कोहली एक इनिंग में 100 रन मारा, एक इनिंग में जीरो पे आउट हो गया, ना मैं 100 रन से विराट कोहली की काबिलियत जज कर सकता, ना मैं जीरो से काबिलियत जज कर सकता, मैं एवरेज निकाल के काबिलियत जज कर लूंगा। समझ पा रहे हो बात को? ऐसे ही फिक्स्ड एसेट का जब आप पुट करोगे वैल्यू, तो अगर आपके पास बिगिनिंग फिक्स्ड एसेट साल की स्टार्टिंग पे कितनी थी और साल के एंडिंग में कितनी थी, ये दोनों गिवन है, तो एक एवरेज निकाल लो तो बेहतर होगा। और अगर ये जानकारी गिवन नहीं है तो आप नेट फिक्स्ड एसेट, मतलब जो फिक्स्ड एसेट आपको गिवन है माइनस डेप्रिसिएशन करके उसको भी ले सकते हो, क्योंकि आपको अल्टीमेटली ये जानना है कि आपके धंधे में फिक्स्ड एसेट कितने की है और वो फिक्स्ड एसेट आपको कितने गुना धंधा करके दे रही है। This is all about the fixed asset turnover ratio. आगे बढ़ते हैं एंड uh, अब बात करते हैं नेट एसेट्स टर्नओवर रेशियो की। अर्थात नेट एसेट्स का एक और नाम होता है क्या? कैपिटल एम्प्लॉयड, जो मैंने अभी आपको समझाया था। कैपिटल एम्प्लॉयड मतलब लॉन्ग टर्म बेसिस पे धंधे पे लगा हुआ पैसा मालिक द्वारा और बाहर वालों द्वारा, अर्थात share holder fund plus non current liability का total is called capital employed. अब आप जानना क्या चाह रहे हो? हर बिजनेसमैन, हर व्यक्ति ये जानना चाहता है कि भाई मैंने जो 15 लाख रुपए लगाए थे, क्यों लगाए थे 15 लाख रुपए, कैसे लगाए थे 15 लाख? फॉर एग्जाम्पल 10 लाख मैंने खुद लगाए थे और 5 लाख रुपए का जो मैंने लॉन्ग टर्म लोन लिया था, ऐसे करके मैंने धंधे 15 लाख रुपए लगाए थे। अब भैया जो धंधे मैंने 15 लाख रुपए लगाए हैं, ये 15 लाख रुपए कितने गुना धंधा करके दे रहे हैं? Being a businessman, being a owner of a company, ये जानना बहुत जरूरी है। तो दुकान चल भी रही है नहीं चल रही है? तो ये जानने के लिए आप क्या करते हो, net assets, net assets turnover ratio या कैपिटल एम्प्लॉयड टर्नओवर रेशियो का इस्तेमाल करते हो, जिसमें आप क्या करते हो, ऊपर पुट करते हो सेल्स को कि भाई कितना गल्ला कर रहा हूं मैं और कितना पैसा मैंने लोन लेके या खुद से, मतलब बिजनेस ने लोन लेके या खुद से ओनर ने कितना लगाया था और वो कितना फलदायक है। समझ गए बात को? तो आपको यहां पर सिंपली करना क्या है। अब आप लोग सोचोगे फिक्स्ड एसेट उसमें डिफरेंस क्या है, बात समझना ध्यान से। वहां पर सिर्फ एसेट की बात हो रही है, बोले फर्नीचर और बिल्डिंग कितने की है मेरी और उससे गल्ला कितना गुना हो रहा है, समझ पा रहे हो। और यहाँ पे बात क्या हो रही है कि पैसा टोटल कितना लगा है, लोन और इक्विटी वाला वो सब मिला के कितना जो लॉन्ग टर्म बेसिस पे मैंने धंधे में पैसा लगाया है वो ईयरली बेसिस पे कितना फलदायक है, कितना आ, गुना मुझे गल्ला करके दे रहा है, ये आप जानते हो कैपिटल एम्प्लॉयड टर्नओवर रेशियो में। सो होप गाइस आपको ये तीनों रेशियो समझ में आ गए होंगे। ध्यान से मेरी बात समझना, तीनों में से एक एग्जाम में जरूर आएगा। द रीजन इज कि इसी साल ऐड हुआ है, और अगर आप एसक्यूपी की बात करें तो उसमें भी इसका एक क्वेश्चन है, ठीक है जी। तो आपको एक बात ध्यान समझनी कि अगर आप अभी भी फॉर्मूला नहीं समझ पा रहे हैं कि कौन सा फॉर्मूला कैसे आया कैसे नहीं आया, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बात करूं ये total asset minus current liability minus share holder fund, ये फॉर्मूले ऐसे बहुत सारे फॉर्मूले, और अगर आप ये फॉर्मूले याद करने में सक्षम नहीं है तो मैंने इस वीडियो में, इस वीडियो में एक ट्रिक बताई है जिससे आपको हर एक फॉर्मूला चुटकियों में समझ में आ जाएगा। तो मिलते हैं अगले किसी और वीडियो में, till then bye bye, see you soon in the next cabin.